नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Maruti Suzuki Swift Z X I plus का। ये BS6 गाड़ी है, अपग्रेडेड इंजन दिया गया है इसमें। तो ये Swift Z X I plus A M T गाड़ी है, इसी का रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे इसके फीचर्स और on road price के बारे में। तो इसमें जो वेरिएंट आते हैं वो जान लेते हैं। L X I, V X I, Z X I और ज़ेड एक्स आई प्लस इसका टॉप वेरिएंट है। AMT में भी अवेलेबल है, जिसका हम रिव्यू कर रहे हैं। ये AMT गाड़ी है। फ्रंट में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिए गए हैं, साथ में इंडिकेटर मिलते हैं इसमें। डीआरएल इसमें कंपनी फिटेड आते हैं, डीआरएल और फॉग लैम्प इसमें कंपनी फिटेड मिलते हैं आपको इसमें। टॉप वेरिएंट गाड़ी है ये। एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। ग्रिलें आपको ब्लैक ही मिलती हैं। बात करेंगे व्हीलों की, तो इसमें आपको डुअल टोन में अलाई व्हील दिए गए हैं। अपोलो के टायर मिलते हैं आपको इसमें, जिनका साइज़ है one eighty five, sixty five और पंद्रह इंचज़ के व्हील मिलते हैं आपको इसमें। और ट्यूबलेस रेडियल टायर मिलते हैं आपको इसमें। डुअल टोन में अलाई व्हील देख रहे हैं आप। जेड एक्स आई लेते हैं तो उसमें आपको सिंगल टोन में मिलते हैं अलाई व्हील, अगर आप जेड एक्स आई लेते हैं। और अगर आप वी एक्स आई लेते हैं तो उसमें आपको व्हील कवर मिलते हैं, सिल्वर व्हील कवर मिलते हैं, full wheel cover. Alloy wheel नहीं मिलेंगे। व्हील आपको वी एक्स आई अगर आप लेते हैं, एल एक्स आई लेते हैं तो आपको उसमें व्हील कवर भी नहीं मिलेंगे। एल एक्स आई उसका बेस वेरिएंट है एल एक्स आई। और ये साइड प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, साइड प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। बात करेंगे इसके डायमेंशन की, तो अड़तीस सौ चालीस एम एम की इसकी लेंथ है, विड्थ है सत्रह सौ पैंतीस एम एम की और हाइट है पंद्रह सौ तीस एम एम की हाइट है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो वन सिक्सटी थ्री एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है। और व्हील बेस है इसका चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस है। कर्व वेट की बात करें आठ सौ पचपन के जी का इसका कर्व वेट है और ग्रोस वेट है इसका तेरह सौ पंद्रह के जी का ग्रोस वेट है। बात करेंगे टर्निंग रेडियस की तो 4.8 मीटर का टर्निंग रेडियस है इसका। बात करेंगे आप सस्पेंशन की तो इसमें आपको front suspension MacPherson strut type दिए गए हैं। रियर सस्पेंशन आपको टॉरिजन बिम टाइप मिलेंगे रियर सस्पेंशन। बात करेंगे अब इसके माइलेज की, तो इसमें आपको बहुत ही बढ़िया माइलेज मिलती है, twenty one point two one की एम पी एल की माइलेज मिलेगी। साइड मिरर पे इंडिकेटर मिलते हैं। डोर हैंडल आपको बॉडी कलर मिलता है इसमें टच बटन के साथ। ये रियर प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, रियर प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। रियर में आपको रूफ पे एंटीना दिया गया है।
और साथ में ही high mount stop lamp, defogger के साथ रियर वाइपर भी दिया गया है इसमें देखिए। स्विफ्ट की बैजिंग मिलेगी क्रोम फिनिश के साथ, एलईडी टेल लैंप मिलते हैं आपको इसमें, एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। चार पार्किंग सेंसर मिलते हैं रियर के बम्परों पे और पार्किंग कैमरा भी मिलता है आपको सेफ्टी फीचर्स में। ये दूसरे साइड की प्रोफाइल है गाड़ी की, दूसरी साइड से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। बात करेंगे फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो इसमें आपको सैंतीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है। बात कर लेते हैं अब इसके प्राइस की, तो जिस इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो जान लेते हैं। और इसका एक्स शोरूम प्राइस है आठ लाख दो हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है। on road price की बात करें तो नौ लाख बाईस हज़ार इसका on road price है। दिल्ली का प्राइस है ये जो मैंने आपको बताया। बात करेंगे इसके सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें आपको डुअल एयरबैग दिए गए हैं, A B S with E B D, A B S यानी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम और ई बी डी यानी electronic brake force distribution, brake assist, centre locking door मिलते हैं आपको इसमें, स्मार्ट की मिलेगी और चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा आपको। रियर के दोनों ही डोरों पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा। Anti theft alarm, seat belt warning light, reverse parking sensor, reverse parking camera, तो ये सारे सेफ्टी फीचर्स इसमें दिए गए हैं। चलिए अब चलते हैं बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं कैसा बूट स्पेस आपको इसमें मिलता है। रियर पार्सल ट्रे आपको कंपनी फिटेड मिलती है इसमें और यहाँ पे लगेज रूम लाइट दी गई है देखिए, और यहाँ पे सामान कैरी करने के लिए हुक दिया गया है। ये आपका स्पेयर व्हील है जो कि ब्लैक ही मिलता है, अलाई व्हील नहीं मिलेगा आपको इसमें क्योंकि ये छोटा है। स्पेयर व्हील चौदह इंचज़ का ही मिलता है आपको इसमें, तो इसीलिए आपको ये इसे अस्सी की स्पीड से अब ज़्यादा ना भगाएं, लिखा भी हुआ है। 268 लीटर का बूट स्पेस मिलता है आपको इसमें। चलते हैं रियर डोर के interior में, तो इसमें आपको ये वाला डोर भी देखिए, इनसाइड हैंडल क्रोम पे पावर विंडो, बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर मिलते हैं इसमें। यहाँ पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक दिया गया है, रियर के दोनों ही डोरों पे मिलेगा चाइल्ड सेफ्टी लॉक। ये आपकी गाड़ी की टूल किट है, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट दिया गया है, तो इसमें आफ्टर मार्केट आप सीटें लगवा सकते हैं। रियर सीटों के हेड आप सीटें आपको हेडरेस्ट के साथ मिलती हैं, अपनी हेड के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और इसमें आपको इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं, cotton finish power window, बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर।
मिलता है आपको इसमें। और ग्रिप असिस्टेंट दिए गए हैं लेफ़्ट राइट में, देखिए। ग्रिप असिस्टेंट मिलते हैं और इसमें आपको ब्लैक अपोस्ट्री मिलती है पूरी सीटों की, जो कि डैशबोर्ड से मैच करती हुई दिखेगी। और लेग रूम तो बढ़िया लेग रूम है इसका। वन लीटर की बोतल रखने का स्पेस दिया गया है इसमें, यहाँ पे देखिए। और फ्रंट सीटों के हेड आपको हेडरेस्ट के साथ मिलते हैं, यानी हेडरेस्ट मिलते हैं आपको, चारों सीटों में हेडरेस्ट मिलते हैं आपको इसमें। अपने हेड के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैं रियर पैसेंजर सीट पे बैठा हूँ तो मैं फ्रंट डैशबोर्ड की एक लुक दे देता हूँ, कैसा लगता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड देखने में। तो फ्रंट डैशबोर्ड आपने देख लिया, चलते हैं फ्रंट डोर के interior में। तो फ्रंट डोर के interior में चलते हैं तो इसमें आपको देखिए दो टूटर दिए गए हैं इसमें, राइट लेफ़्ट में दो टूटर मिलेंगे। और इनसाइड हैंडल क्रोम पे मिलते हैं आपको इसमें कॉटन फिनिश। चारों डोर पावर विंडो दिए गए हैं इसमें। ऑटो के साथ लॉक अनलॉक, शीशों को भी लॉक कर सकते हैं, साइड मिरर को फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल। तो इसमें आपको दोनों फीचर्स दिए गए हैं, फोल्डेबल और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल। ग्रे फिनिश दी गई है, बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर मिलते हैं आपको इसमें। ये ड्राइवर सीट देख रहे हैं आप, जो कि हाइट एडजस्ट और बैक एडजस्ट दोनों फीचर्स आपको इसमें दिए गए हैं ड्राइवर सीट में। राइट साइड में आपको एसी वेंट्स दिए गए हैं और साथ में ही आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन दिया गया है क्रोम फिनिश के साथ। देखिए, और नीचे आएँगे तो हेडलाइट लेवलिंग के स्विचेस दिए गए हैं राइट साइड में ही एसी वेंट्स। और बात करेंगे स्टीयरिंग व्हील की, तो इसमें आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग दिया गया है, जैसा कि डिज़ायर में मिलता है आपको देखने को। ग्रे फिनिश दी गई है और एस आर एच एयरबैग इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है, थ्री स्पोक व्हील के साथ। और ऑडियो कंट्रोल्स दिए गए हैं स्टीयरिंग व्हील पे, मोड चेंज कर सकते हैं और म्यूट भी कर सकते हैं आप। होनी कंट्रोल्स दिए गए हैं, फ़ोन उठा सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, वॉइस कमांड भी आप इसमें दे सकते हैं। और टिल्ट स्टीयरिंग दिया गया है, जो कि अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं स्टीयरिंग व्हील को अप एंड डाउन। और राइट साइड में आपको हेडलाइट के ऑटो हेडलैम्प के कंट्रोल्स दिए गए हैं, ऑटो हेडलैम्प मिलते हैं। लेफ्ट में आपको वाइपर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। बात करेंगे एमआईडी की, तो इसमें आपको देखिए कुछ वार्निंग लाइटें दी गई हैं और साथ में ही कोई भी डोर खुला होगा तो शो हो जाएगा आपको एमआईडी में कि आपकी गाड़ी का डोर खुला हुआ है, तो मैंने बंद कर दिया है। और टेम्परेचर बताएगा, क्लॉक बताएगा, न्यूट्रल पोजीशन में गाड़ी है तो वो भी इसमें शो हो जाएगा, किलोमीटर फ्यूल भी इसमें शो करेगा डिजिटली। कुछ वार्निंग लाइट है यहाँ पे भी दी गई है, माल फंक्शन की लाइट, सीट बेल्ट की लाइट, बैटरी की लाइट और दो एसी वेंट्स मिलते हैं आपको सेंटर में हज़ार के स्विचेस के साथ। ये आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जिसमें कि रिवर्स पार्किंग कैमरा भी आप इसमें देख सकते हैं।
पीछे का पूरा व्यू दिखेगा इसमें। इसमें आप F M A M play कर सकते हैं। सेवन इंचज़ का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है आपको, टच स्क्रीन, जिसमें कि आप एंड्रॉयड एप्पल कार प्ले इसमें प्ले कर सकते हैं। ऑडियो वीडियो प्ले कर सकते हैं आप इसमें। तो बहुत ही बढ़िया इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है आपको इसमें। टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है इसका। और ब्लैक पियानो फिनिश दी गई है साइडों में। तो बहुत ही बढ़िया इंफोटेनमेंट सिस्टम बात करेंगे अभी की तो इसमें एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। ऑटो एसी मिलता है आपको इसमें और उसके कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। ऑटो एसी मिलता है ब्लैक पियानो फिनिश के साथ। नीचे आएँगे तो आपको यूएसबी ऑक्स के ऑप्शन दिए गए हैं। ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है यहाँ पे, देखिए। और यहाँ पे आपको दो कप होल्डर रखने का स्पेस दिया गया है कंसोल पे ही। ये गियर लीवर देख रहे हैं आप, reverse neutral drive. Manually drive करने के लिए एम वाली पोजीशन पे लिया ले जाएँगे गियर लीवर को, तो यहाँ से आप मैनुअली ड्राइव भी कर सकते हैं। और ब्लैक पियानो फिनिश दी गई है साइडों में, देख ही रहे हैं आप। और ये आपका hand brake lever chrome finish के साथ दिया गया है। ये रिमोट की मिलती है आपको, ब्लू कलर की दी गई है रिमोट की, देख रहे हैं, स्मार्ट की जिसे आप कहते हैं। इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है इसमें। देखिए दोनों की आपको इसमें रिमोट मिलती है, लॉक अनलॉक कर सकते हैं आप अपनी गाड़ी को सिंपली। और को ड्राइवर साइड एक S R S air bag और दिया गया है, ग्रे फिनिश मिलेगी। और ये आपका ग्लो बॉक्स है जो बहुत ही बढ़िया स्पेस ही है, देख लिया आपने। और इनसाइड हैंडल क्रोम पे दिए गए हैं, cotton finish, power window grey finish दी गई है। और साथ में ही बोतल रखने का स्पेस, साथ में स्पीकर, फ्रंट में आपको सनवाइज़र दिया गया है और साथ में ही reading lamp, I R V M day night मिलता है आपको इसमें। को driver side sun visor vanity mirror के साथ दिया गया है। ग्रिप असिस्टेंट। तो interior आपने देख लिया, हुड खोल लेते हैं, चलते हैं इंजन रूम में। हुड खोलने का ऑप्शन ड्राइवर साइड यहाँ पे लीवर दिया गया है, हुड खोल लिया है हमने। आ गए हम इंजन रूम में। तो ये देखिए आप इंजन BS6 देख रहे हैं आप, हुड के इनसाइड ये कवर दिया गया है जो कि इंजन के वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है, यानी बाहर आने नहीं देता। ए बी एस इसका यहाँ पे दिया गया है, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, यानी ए बी एस इंजन रूम में ही मिलता है आपको इसमें। बात करेंगे इंजन की, तो इसमें आपको ग्यारह सौ सत्तानवे सी सी का इंजन दिया गया है। और बात करेंगे पावर की, 82 बी एच पी की पावर मिलती है आपको 6000 आर पी एम पे। अगर हम टॉर्क की बात करते हैं, 113 एन एम की टॉर्क मिलेगी 4200 आर पी एम पे। सो फ्रेंड्स, ये था review Maruti Suzuki Swift Z X I plus A M T का। तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।